मॉर्निंग बच्चों, पिछले टर्म पर हमने क्लास फोर्थ में हिंदी का चैप्टर नाइन पढ़ा था, जिसका नाम है दो चिड़ियाँ। तो हमने किस तरह पढ़ा था कि एक जंगल की चिड़िया थी और एक घर की चिड़िया थी। तो इसके हम शब्दार्थ कर चुके हैं, ये क्वेश्चन आंसर भी कर लिए हैं, अब इसके नीचे आ जाएँगे आप। तो कविता की पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो देखिए, छोड़ चलूँ सोने का घर में, भटकूँ जाकर वन में, घर की चिड़िया थी पिंजरे में, वन की चिड़िया वन में। तो ये आपको इस तरह फिल करना है, मैंने फिल करके रखा है जैसे। फिर देखिए, सही उत्तर पर राइट का चिन्ह लगाइए। तो घर की चिड़िया का पिंजरा किस चीज़ का बना था? तो यहाँ पर सोना आएगा सही ऑप्शन, तो सोना को टिक लगा देंगे। फिर अगला है, घर की चिड़िया और वन की चिड़िया कैसे मिली? तो एक दिन अचानक मिली थी, तो यहाँ पहले वाले को टिक लगा देंगे। फिर देखिए, घर की चिड़िया ने वन की चिड़िया को कहाँ बुलाया? तो हमने देखा था अपने पिंजरे में बुलाया था कि तू भी आ जा मेरे पिंजरे में और फिर हम अब दोनों अपने मन की कुछ बातें करेंगे। फिर देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान भरिए। तो यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं, इनसे फिल करना है आपको। तो पिंजरे की चिड़िया का घर डैश का था, तो यहाँ आएगा सोने का। घर की चिड़िया डैश में रहती थी, यहाँ आएगा पिंजरे। फिर देखिए, वन की चिड़िया ने पिंजरे की चिड़िया को डैश में चलने को कहा, तो यहाँ वन आएगा। पिंजरे की चिड़िया और वन की चिड़िया अचानक एक दिन डैश मिली, तो यहाँ पर अचानक मिल गई। फिर देखिए, यहाँ पर टोकरी में कुछ शब्द लिखे हैं, तो इन शब्दों में से केवल क्रिया वाले यानी काम वाले शब्दों को आपको छांट कर लिखना है। तो मैंने काम वाले शब्द पहले छांटे हुए हैं। देखिए, चलना एक काम है, घर काम नहीं है, जाना एक काम है, विधि उदास काम नहीं है, उड़ उड़ना एक काम है, पिंजरा काम नहीं है, करना बोलना ये काम है दोनों, वन काम नहीं है, खाना काम है, दिवस काम नहीं है। तो फिर उसके बाद मैंने इनको यहाँ इस तरह लिख दिया, चलना, उड़ना, बोलना, है ना, जाना, करना और खाना। तो इस तरह से यहाँ फिल कर दिया मैंने इनको। फिर देखिए, यहाँ पर निम्नलिखित शब्दों के तत्सम, निम्नलिखित तत्सम शब्दों के तद्भव रूप लिखिए, यानी जो भाषा संस्कृत भाषा से हिंदी में जो कि त्यों आए हैं, संस्कृत में भी यही होते हैं और हिंदी में भी यही होते हैं, वो तत्सम शब्द होते हैं। और फिर वो हमारी बोली के अनुसार बदल जाते हैं। हम हमें आम बोलचाल की भाषा में उनको क्या कहते हैं, वो होते हैं तद्भव शब्द। जैसे गृह, गृह घर को ही कहते हैं, लेकिन हम आम बोलचाल में गृह नहीं कहते, घर कहते हैं। इसी तरह से दूसरा शब्द है वन, तो हम आम बोलचाल में जंगल कहते हैं, तो यहाँ जंगल लिखेंगे। इसी तरह से दिवस, आम बोलचाल की भाषा में हम दिन कहते हैं, तो दिन आ जाएगा। फिर देखिए स्वर्ण, तो इसको आम बोलचाल की भाषा में सोना कहते हैं, पक्षी को चिड़िया कहते हैं, और उसके बाद संग है तो संग को साथ कहते हैं। तो इस तरह से ये इनको तद्भव रूप को लिखेंगे, जो हिंदी बदले हुए रूप हैं जो हिंदी के, है ना, जो संस्कृत भाषा से जो कहते हुए आए वो तत्सम, और जो बदला हुआ रूप है इनका वो उसे कहते हैं तद्भव। फिर देखिए निम्नलिखित कविता में से संज्ञा शब्द छांटिए। तो देखिए, बोली पिंजरे की जब चिड़िया, सुन रही चिड़िया वन की, तू भी आजा बस जा पिंजरे में, बात करें दो मन की। तो यहाँ पर देखिए पिंजरे शब्द एक वस्तु का नाम है, चिड़िया नाम वाले शब्द संज्ञा होते हैं, आप अच्छे से जानते हैं। चिड़िया एक पक्षी का नाम है, उसके बाद वन एक स्थान का नाम है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, पिंजरे है तो पिंजरे हम पहले ही टिक लगा चुके हैं, इसलिए दोबारा से टिक नहीं लगाया है। तो यही है आपके संज्ञा शब्द। तो तीनों को हमने यहाँ लिख दिया, पिंजरे, चिड़िया, वन। फिर यहाँ पीछे देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर निर उपसर्ग लगा करके आपको शब्दों से नए शब्द बनाने हैं। यहाँ शब्द दे रखे हैं, दोष तो दोष से बना है निर्दोष, जल से बना है निर्जल, धन से बना है निर्धन, भय से बना निर्भय, बल से बना निर्बल, मल से बना निर्मल, झर से बना निर्झर। इस तरह से आप इनको लिख देंगे जैसे मैंने आपको लिखा है। तो आप कॉपी में ये सारा कुछ नहीं लिखेंगे, पहले बुक में सारा फिल कर लेंगे और उसके बाद जिस पर टिक लगा कर दिया है, जैसे कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए, ये आपको कॉपी में करना है। यहाँ से ये देखिए, ये रिक्त स्थान भरिए, ये दिया है, ये आपको कॉपी के अंदर करना है। और ये जो तत्सम तद्भव शब्द हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए कि जो संस्कृत भाषा से जो के त्यों आए वो तत्सम है, और जो आम बोलचाल की भाषा में उनका बदला हुआ रूप है वो है आपका तद्भव। तो ये आप कॉपी में करेंगे तो प्रैक्टिस के लिए। बाकी जो करवाया है सब कुछ बुक में फिल करना है आपको। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.